एक गहरे जंगल में जहां वन्य जीवन का खास अधिकार था, वहां एक शेर नामक बहादुर शेरनी रहती थी। ये शेरनी अपने प्रदेश में नेतृत्व करती थी और सभी जानवरों के बीच अपनी ताकत और विशालकाय स्वभाव से अज्ञात बचाव करती थी। एक दिन जब सूर्य पश्चिम की ओर अपनी यात्रा कर रहा था और जंगल को अपनी गोदी में सुला रहा था, एक बड़ा संजीवनी झील में सब कुछ शांति से चल रहा था। झील के किनारे पर एक क्रोकोडाइल अपनी चाल में छुपा हुआ था। उसकी पांव की शक्ति और ताकत से यह शेरनी के प्रदेश की ओर आ रहा था। क्रोकोडाइल नामक जानवर, जिसे महाशक्ति और प्राकृतिक खतरा से जाना जाता था, ने शेरनी की बदली लेने का निश्चय किया था। उसने अपनी चालू और धार्मिक आंखों में शेरनी की चुनौती देखी। इस प्रकार एक अद्वितीय और खतरनाक जंगल की जंग शुरू हुई। शेरनी ने अपनी आंखों में विश्वास और साहस से भर लिया। उसने विचार किया कि क्रोकोडाइल को हराना ही उसका एकमात्र विकल्प है। वह जंगल में घूमती फिरती थी, खोजती हुई क्रोकोडाइल की खोज में। कुछ दिनों बाद शेरनी ने अनजान में एक छोटी सी झील में क्रोकोडाइल को देखा। वह क्रोकोडाइल झील के किनारे पर बैठा हुआ था, सुरक्षा की अपेक्षा से विश्वास करता हुआ कि उसे किसी खतरे का सामना नहीं करना पड़ेगा। शेरनी की नज़र में यह संकेत था कि क्रोकोडाइल स्थिति की अवलोकन कर रहा था। वह शेरनी के पास गया और उसकी चुनौती देने का प्रयास किया। अरे शेरनी, तुम मुझसे भी ताकतवर हो सकती हो, पर मैं भी एक प्रमुख हूँ। आओ, हमें जंगल का। एक समय की बात है, एक घने जंगल में दो भालू रहते थे। जंगल की शांति को अशांत करने वाली बात यह थी कि इन दोनों भालुओं के बीच में दिन रात की अद्यतित और अव्यवस्थित लड़ाई चली रहती थी। भालू नामक एक बड़ा संयमी और गहरे विचारक भालू था, जिसे अपनी भविष्यवाणी की प्राथमिकता थी। वह सोच समझकर ही किसी चीज का निष्कर्ष निकालता था। उसके समाज में शांति और संयम की महत्वपूर्ण भूमिका थी। उसकी भलाई और अन्य जीवों की सुरक्षा के लिए वह सदैव सतर्क रहता था। वहां पर एक और भालू था, जिसका नाम मनोहर था। यह भालू अत्यंत आक्रामक और चालाक था। उसकी इच्छा शक्ति सीमित नहीं थी और वह हमेशा दूसरों को परेशान करने का प्रयास करता रहता था। मनोहर अक्सर भ्रम में रहता था और उसकी चालाकी से अन्य जानवरों को उसके वश में करने का प्रयास करता था। एक दिन जंगल में अचानक हलचल मच गई। वह दिन था जब मनोहर ने भालू नामक संयमी भालू को अपनी बुरी नीयत से लेकर उसके खिलाफ षड्यंत्र रचने का निश्चय किया। मनोहर ने जंगल के अन्य जानवरों को भी अपने षड्यंत्र में शामिल करने के लिए भयानक योजना बनाई। मनोहर की यह योजना भालू नामक संयमी भालू की हत्या करने की थी और उसका प्रयत्न था कि इससे जंगल की शांति और समृद्धि को हानि पहुंचे। मनोहर का दृढ़ निश्चय और अद्वितीय चालाकी उसकी योजना को सफल बनाने के लिए काफी थी। मनोहर ने सोचा कि वह भालू नामक संयमी भालू को कैसे प्रभावित करेगा। उसने एक प्लान बनाया और अपनी योजना को क्रियान्वित करने के लिए तत्परता से काम किया। मनोहर ने जंगल में फैली अफसोसनाक खबर फैलाई कि जंगल के अन्य प्राणियों ने एक संयमी भालू के खिलाफ साजिश रची है। उन्होंने फैलाई गई खबरों को और भी संभाला और उसमें मसाले जोड़ दिए।